हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ फिर से एक microwave की रेसिपी शेयर करूंगी। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी किस प्रकार से आप microwave में एक सुपर सॉफ्ट vanilla cake बना सकते हैं और ये बहुत ही सॉफ्ट है और आप देख सकते हैं मेरा केक कितना फूला है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना कुकिंग के मैंने सुपर सॉफ्ट केक को कैसे बनाया है। तो ये लिया है मैंने मैदा, ये मैंने 200 ग्राम मैदा लिया है और मैं इसे एक छन्नी से अच्छी तरह से छान लूँगी। आपको इस तरह से अच्छी तरह से छन्नी से ज़रूर छानना है और मैं इसमें मैदे के साथ आटे को भी इस्तेमाल करूँगी। तो ये मैंने लिया है 50 ग्राम गेहूं का आटा, जिससे हम रोटी वगैरह बनाते हैं, वही सिंपल आटा है। तो हमने लिया है 200 ग्राम मैदा और 50 ग्राम लिया है आटा। उसे मैंने अच्छी तरह से छाना है और अब मैं इसमें डालूँगी बेकिंग पाउडर। तो ये मैं कम से कम इसे डेढ़ चम्मच डालूँगी। आप देख सकते हैं मेरी एक छोटी चम्मच है और इससे मैं डेढ़ चम्मच डालूँगी बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर को भी हम छानेंगे। बेकिंग पाउडर डालने के बाद मैं इसमें डालूँगी सोडा। तो मैंने ये डाला है, जितना आप बेकिंग पाउडर डालेंगे उसके आधे से भी आधा हम डालेंगे सोडा। खाने का सोडा होता है वो डालेंगे। इसे बहुत ज़्यादा नहीं डालते हैं, नहीं तो आपके केक में इसका स्वाद आ जाता है जो कि बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो अब मैंने इसे अच्छी तरह से छान लिया है। अब मैं इसे एक तरफ साइड में रख दूँगी और हम अब लेंगे अंडे। जी हाँ, मैं आज जो बनाने वाली हूँ केक वो मैं अंडे से बनाऊँगी। इससे हमारा जो केक होता है वो बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनता है। ये मैंने तीन एग्स लिए हैं और दोनों तीन जो एग्स हैं उनका वाइट वाला पार्ट और येलो वाला पार्ट अलग कर दिया है। तो सबसे पहले हम बीट करेंगे वाइट वाले पार्ट्स को। याद रखिएगा, सबसे पहले आप अंडे के सफ़ेद वाले भाग को फेंटेंगे और इसे जब तक फेंटेंगे जब तक ये बिल्कुल फूल कर ये डबल ना हो जाए। ये हमारा जो कटोरा दिख रहा है उसमें ये ऊपर तक फूल कर जब तक ना हो जाए तब तक हमें इसे फेंटते रहना है। मैंने यहाँ पर मशीन का इस्तेमाल किया है। आपके पास मशीन नहीं है तो आप अपने किसी भी विस्कर से इसको अच्छी तरह से फेंट सकते हैं। और जब आप इसे बीटर से फेंटते हैं तो इसे आपको हाई पावर पे फेंटना है, सबसे तेज़ वाले पावर पे फेंटना है, जिससे ये अच्छी तरह से फिटेगा। तो आप देख सकते हैं मेरा जो अंडे हैं का सफ़ेद भाग है किस तरह से फूल कर डबल हो गया है। मैं इसे आपको एक बार उल्टा करके भी दिखाऊंगी कि जब मैं इसे उल्टा करूंगी तो ये गिरेगा नहीं, उतना ही आपको इसे फेंटते रहना है। तो आप देख सकते हैं कितना क्रीमी सा इसका एक टेक्सचर आ गया है, कितने सारे इसमें झाग पैदा हो गया है। जो हमारा केक फूलता है वो इसी झाग की वजह से फूलता है और इससे जो हमारा केक होता है वो बहुत ही सॉफ्ट बनता है।
तो ये देखिए आप कितना अच्छे से मेरा जो वाइट पार्ट है अंडे का कितनी तरह अच्छी तरह से फूल चुका है। मैं इसे एक बार आपको उल्टा करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, उल्टा करने पर ये गिरता नहीं है। इस तरह से आपको फेंटते रहना है जब तक कि ये इस तरह से झागदार ना हो जाए। अब मैं अंडे के पीले भाग को लूँगी और इसको फेंटूँगी। आपको येलो भाग और पीले भाग दोनों को अलग अलग करके ही फेंटना है। अब मैं इस अंडे के पीले भाग को फेंटूँगी अच्छी तरह से। इसे एक मिनट करीब मैं अच्छी तरह से बीट करूँगी। जब ये अच्छी तरह से एक मिनट तक अच्छी तरह से फिट जाएगा, फिर मैं इसमें ऐड करूँगी शक्कर। तो मैंने इसमें लिया है 200 ग्राम शक्कर। तो अब मैं इसमें दो, ये 200 ग्राम शक्कर ली है। मैंने मिक्सी में डालकर घर की जो शुगर होती है उसको मिक्सी में डालकर पीस लिया था, तो मैं वही शक्कर ले रही हूँ और इसको मैं इसमें डाल के अच्छी तरह से फेंटूँगी। अब हम इसको इतनी अच्छी तरह से फेंटेंगे कि बिल्कुल ये एकदम क्रीम जैसा टेक्सचर हो जाता है, तब तक हम इसको अच्छी तरह से फेंटते रहेंगे। बिल्कुल ये एकदम क्रीमी क्रीमी हो जाता है, तब तक आपको इसे फेंटना है। इन सारे स्टेप को जिस तरह से मैं फॉलो कर रही हूँ, आप फॉलो करेंगे तो आपका जो केक होगा बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। आपको उसमें किसी भी प्रकार के शुगर सिरप या कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं रहेगी। वो अगर आप फ्रिज में भी रख देंगे तो वो कड़ा नहीं होगा, बिल्कुल इसी तरह से सॉफ्ट बनेगा। तो आप देख सकते हैं मैंने अंडे के पीले भाग को और शक्कर को जैसे ही अपने बीटर से बीट करती हूँ वो कितना अच्छे से वाइट कलर का होने लगता है और एकदम फ्लफ़ी फ्लफ़ी हो जाता है। इस तरह से फेंट के हम अगर केक बनाते हैं तो जो हमारा केक है वो बहुत सुपर सॉफ्ट केक बनता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी वेनिला एसेंस, क्योंकि हम बना रहे हैं वेनिला sponge cake बना रहे हैं। क्योंकि किसी भी प्रकार का केक बनाते हैं तो उसमें वेनिला स्पंज होता है, तो वही है, इसलिए हाँ मैं आपको आज वेनिला स्पंज बनाना सिखा रही हूँ। आप इससे किसी भी प्रकार का केक बना सकते हैं, कोई भी फ्लेवर का बना सकते हैं, बटर स्कॉच बनाना है बटर स्कॉच, पाइनएप्पल, कुछ भी बना सकते हैं। तो अब मैंने इसमें लिया है, ये मेरा है 25 ग्राम करीब बटर है, तो उसको मैं डालूँगी और अब मैं इसे अच्छी तरह से फेंटूँगी। तो ये देख सकते हैं मैं इसे अच्छी तरह से फेंट रही हूँ। इस तरह से जब हम बटर को भी डालते हैं शक्कर में तो वो भी अच्छी तरह से क्रीमी और अच्छा सा फ्लफ़ी फ्लफ़ी होने लगता है। तो इस तरह से मैं इसे अच्छे तरह से फेंटूँगी। इसी तरह से आपको फेंटना है, जिससे कि शक्कर और जब बटर साथ में मिलती है तो वो एक प्रकार की क्रीम बन जाती है जो कि आपके केक को सॉफ्ट बनाती है। तो आप इस तरह से ज़रूर इस इस तरह के जो मैंने स्टेप फॉलो किया है आप उसे फॉलो करें। तो ये देख सकते हैं इसमें हमारा बटर अच्छे से फिट गया है। अब मैं इसमें डालूँगी करीब आधा कटोरी घी।
अगर आप इसे चम्मच से करेंगे तो तीन से चार चम्मच जो छोटी चम्मच होता है उतना घी होगा ये। तो अब मैं इसमें घी ऐड करूँगी। घी से जो हमारा केक का जो टेस्ट होता है ना, बहुत ही बढ़िया रहता है। आपके घर में जो भी घी हो आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब मैंने लिया है इसमें फिफ्टी एम एल करीब लिया है मैंने इसमें ऑयल। तो अब मैं इसे मिला दूँगी और इसको एक बार फिर से अच्छी तरह से फेंट लूँगी। तो अब मैंने ऐसे देखिए, आपको भी इसी तरह से अच्छी तरह से फेंटना है, जिससे सारी चीज़ें शक्कर, घी, बटर सब चीज़ें एक दूसरे में अच्छी तरह से मिल जाएं। और मैं इसे बीटर की सहायता से कर रही हूँ। अगर आप इसे हाथ से करते हैं तो हाथ से भी आपको इसी तरह से फेंटना है जिस तरह से मैं फेंट रही हूँ। मतलब आपको हाथ से भी इस तरह तब इतना बीट करना है कि बिल्कुल इसका टेक्सचर इस तरह से वाइट हो जाए। अब हमें इसमें डालेंगे हम अपना मैदा जो कि हमने छान के रखा था, वो मैदा इसमें डालेंगे और एक साथ नहीं डाल देंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, थोड़ा डालेंगे और अब इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। आपको भी ऐसे ही मिलाना है, एक साथ पूरा मैदा नहीं मिला देना है, नहीं तो वो उसमें गुठलियाँ पड़ने लगती हैं। तो मैंने इसे मैदा मिला दिया है और अब मैं इसे चन जो चम्मच रहता है उसकी सहायता से इसे अच्छी तरह से इस तरह से एक दूसरे में मिला दूंगी। थोड़ा-थोड़ा करके ही मैदा मिलाते जाएंगे और इस तरह से चम्मच की सहायता से उसे अच्छी तरह से अपने येलो भाग में, अपने बटर वाले भाग में मैदे को अच्छी तरह से मिलाते जाएंगे। तो अब मैंने ये डाल दिया है अपना पूरा मैदा, जिसमें कि बेकिंग पाउडर, सोडा और आटा था। और मैं इसे अब पहले अच्छी तरह से चम्मच की सहायता से अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। आप देख सकते हैं। अब मैं इसमें अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और हम इसमें अब मिल्क भी डालेंगे। तो पहले आप इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए, उसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके मिल्क डालेंगे। अब देखिए मैंने इसमें थोड़ा-थोड़ा करके मिल्क डाला है और ये मिल्क आपका रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए, ना तो गर्म होना चाहिए और ना ही ठंडा होना चाहिए, ठीक है। तो आप इसे देख सकते हैं। अब मैं इसे जब तक इस तरह से दूध मिलाती रहूँगी जब तक कि इसका एक अच्छा सा बैटर तैयार नहीं हो जाता। और एक साथ दूध नहीं डालेंगे, नहीं तो गुठलियाँ बन जाएंगी, फिर उन गुठलियों को तोड़ने में, ख़त्म करने में बहुत मेहनत जाती है और फिर कभी-कभी वो ख़त्म भी नहीं होती, तो फिर केक का जो टेस्ट होता है बहुत ख़राब आता है। तो इस तरह से अगर आप थोड़ा-थोड़ा करके दूध डाल के मिलाएंगे तो बिल्कुल भी गुठलियाँ कभी नहीं पड़ेंगी आपके केक में। तो अभी देखिए मैंने किस तरह से डाला है और इसको अच्छी तरह से इस तरह से चम्मच से मिला दिया है। तो मैं इसे तीसरी बार भी मैंने मिल्क डाल दिया है और इसे मैं फिर से चलाऊँगी, चम्मच से ही चलाएंगे। मैं एक बार बीटर से भी चलाऊँगी इसे, लेकिन जब तक मैं इसे जब मैं इसे चलाऊँगी जब तक मुझे ये लग, लगने नहीं लगेगा कि हाँ बैटर अब ठीक है केक के लिए, ठीक है। क्योंकि यदि अभी हम बीटर चलाएंगे ना तो हमारा बीटर ख़राब भी हो सकता है, क्योंकि ये बहुत गाढ़ा होता है। तो आप जब तक इसे दूध डालेंगे और इसे अच्छे चलाएंगे कि थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो जाए कि बीटर से चलाने पर हमारे बीटर पे बहुत ज़्यादा जोर ना पड़े, नहीं तो फिर वो ख़राब भी हो सकता है। तो ये देखिए हो गया हमारा तैयार और हमने करीब पौन गिलास करीब इसमें दूध डाल चुके हैं। अब मैं इसे बीटर से चलाऊंगी और याद रखना, अगर आप जब बीटर का इस्तेमाल कर रहे हो तो इस स्टेज में आपको बीटर को नहीं घुमाना है, इस स्टेज में आपको अपने बर्तन को घुमाना है, नहीं तो उसमें जो इतना पावर नहीं होता है बीटर में कि वो घूम सके, फिर वो क्या आवाज़ करने लगेगा और वो ख़राब भी हो सकता है। तो आप इसे इस तरह से, जिस तरह से मैं बर्तन को घुमा रही हूँ उसी तरह से आप अपने बर्तन को घुमाते जाइए, वो फिटता जाएगा। इसे आपको कम से कम आधा मिनट तक करना है। ये देखिए कितना अच्छा सा फ्लफ़ी हो गया है, आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा फ्लफ़ी और क्रीमी उनको कलर हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा सा और मिल्क ऐड करूँगी, इसका एक अच्छा सा हम सॉफ्ट सा अच्छा सा हमारा एक अच्छा सा बैटर तैयार हो जाएगा केक का। तो इसमें मेरा पूरा एक गिलास मिल्क लग गया था, पौन गिलास मैंने पहले डाला है और जो थोड़ा सा बचा था उसे मैंने अभी डाल दिया है। अब मैं इसे चलाती जाऊंगी। जब हम बीटर से बीट करते हैं ना तो हमें समझ में आ जाता है कि हाँ हमारा केक का बैटर कैसा है। तो मैंने पूरा एक गिलास दूध इसमें इस्तेमाल कर लिया है और मैं इस तरह से इस अपने बर्तन को घुमाती जाऊंगी और वो हमारा जो केक का बैटर है अच्छी तरह से फिटता जाएगा। आप देख सकते हैं कित किस तरह से हमारा जो बैटर है उसका कलर चेंज हो गया है, एकदम वाइट हो गया है। अब ये फिट चुका है। अब हमें बिल्कुल भी मशीन का इस्तेमाल नहीं करना है, बीटर का इस्तेमाल नहीं करना है। अब हमें अपने इस वाले जो हमारे जो बैटर है इसमें हम अंडे का वाइट वाला पोर्शन मिलाएंगे। हमने जो वाइट वाला बैटर तैयार किया है ना, अपने अंडे को वाइट का ये वाला फेंट के रखा था, हमने जो अंडे की सफ़ेद जर्दी को फेंट के रखा था उसको हम मिलाएंगे अब इसमें। और उसे इसको हम बहुत हाथों से जो बिल्कुल धीमे धीमे हाथ, बिल्कुल हल्के हाथों से मिलाएंगे। इसमें आपको जोड़ बिल्कुल नहीं लगाना है। इसे हम बोलते हैं कट एंड फोल्ड, मतलब आपको हाथ से घुमाइए, कट करिए और फोल्ड कर दीजिए। इसी तरह से मिलाएंगे, बिल्कुल भी इसमें जोर नहीं लगाएंगे, क्योंकि यदि आपका ये झाग ख़त्म हो गया तो फिर आपका केक फूलेगा नहीं। जो हमारा केक में जाली आती है, जो हमारा केक फूलता है, वो इसी वाइट वाली जर्दी की वजह से फूलता है और इसी की वजह से जो हमारा केक होता है वो सुपर सॉफ्ट केक बनता है। तो याद रखिएगा, बहुत धीमे धीमे से आप इसे इस तरह से मिलाएंगे। अब ये जो वाइट वाला हमने जर्दी थी उसमें हम डाल देंगे अपना ये पूरा अपना मैदे वाला जो पार्ट है, मैदे का, बटर का और घी का जो हमने अलग से बना के अभी डाला था और उसमें वाइट पोर्शन डाला था, तो आधा हम पहले डाल लेते हैं अपने वाइट वाले पोर्शन को और उसमें आधा बचा लेते हैं और फिर लास्ट में हमें पूरे बैटर को वाइट वाले पोर्शन में डाल देते हैं। इससे क्या होता है, कुछ कुछ नीचे अगर वाइट पोर्शन नहीं मिलता है तो इस तरह से उस बर्तन में पलटने से पूरे जो वाइट वाला झाग होता है उसमें हमारा ये मैदे का जो पोर्शन होता है, केक का जो बैटर होता है, उसमें झाग अच्छी तरह से मिल जाता है। तो आप इस तरह से ज़रूर करिएगा। इससे क्या होता है, इवनली तरीके से हमारा जो अंडे की सफ़ेद जर्दी होती है इवनली तरीके से केक में अच्छी तरह से, केक के बैटर में अच्छी तरह से मिल जाती है। तो आप देख सकते हैं मैं कितने हल्के हल्के हाथों से इसे मिला रही हूँ। आपको भी बिल्कुल इसी तरह से हल्के हल्के हाथों से इसे इसी तरह से कट एंड फोल्ड के तरीके से इसे मिलाना है। ये देखिए, हम मैंने इसे मिला दिया है और कितना अच्छा सा हो गया है, एकदम झागदार हो गया है ये हमारा केक का बैटर। और इस झागदार केक के बैटर से एकदम सुपर सॉफ्ट केक हमारा बनके तैयार होगा। तो अब ये तैयार हो गया है। अब हम इसे डालेंगे केक के टिन में। तो मैंने केक के टिन को भी ऑयल से और मैं ऊपर मैदे के डस्ट करके तैयार रखा था। अब मैं डाल दूँगी अपना इसमें केक का बैटर। पूरा बैटर डाल देंगे क्योंकि केक बहुत टेस्टी रहता है। कुछ भी बर्तन में मत छोड़िए, सब कुछ इसमें डाल दीजिए। तो ये देखिए अब हो गया है। अब हम इसे इस तरह से टैप कर देंगे जिससे इसमें जो भी एयर बबल्स होते हैं वो निकल जाते हैं। इस तरह से अब जब हम टैप करते हैं ना तो अच्छे तरह से एयर बबल्स निकल जाते हैं। तो इस तरह से आपको टैप करना है और अब हम इसे रखेंगे अपने microwave में। तो हम इसे अपने microwave में रखेंगे 180 डिग्री पे। तो अब मैं इसे सेट करती हूँ। तो ये है हमारा microwave और ये देखिए ये आ गया convection. तो हमने पहले स्टार्ट के बटन को दबाया। अब इसमें हम डिग्री सेट करते हैं 180 डिग्री। तो 180 डिग्री पे बेक करेंगे। स्टार्ट के बटन को दो बार टैप करेंगे। ये देखिए स्टार्ट के बटन को दो बार टैप किया तो वहाँ पर प्री हीट होने लगा। प्री हीट उसको तीन से चार मिनट लगते हैं। जब प्री हीट हो गया मेरा microwave तो मैंने अब इसमें रख दिया अपना केक।
कितना मिनट यहाँ देखो।
अब मैं इसको कम से कम फिफ्टी मिनट का टाइम सेट करूँगी।
कितना मिनट? पचास?
जी हाँ, अंडे वाले केक को बेक होने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है।
चालीस?
तो अब मैं इसमें फिफ्टी मिनट्स का टाइम सेट करूँगी। मैं इसे घुमाते जा रही हूँ क्योंकि फिफ्टी मिनट्स का टाइम लाने में थोड़ा टाइम लगता है, इसको घुमाते जाना रहता है। और और मैंने स्टार्ट की बटन को ऑन कर दिया है क्योंकि जैसे ही मेरा केक अंदर जाए वो कुक होने लगे। मैं टाइम को सेट करती रहती हूँ, घुमाती रहती हूँ, लेकिन केक को जल्दी से microwave में रख के उसे ऑन कर देती हूँ। तो ये देखिए मैंने फिफ्टी मिनट्स का टाइम सेट कर दिया था।
और मेरा केक 50 मिनट्स, ये देखिए 50 मिनट्स में अभी कुछ 45 मिनट्स करीब हो चुके हैं, 6 मिनट्स ऐसे कुछ करीब बचे हैं। अब हम केक को एक बार चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं जो केक है कितना अच्छे से राइस किया है। आप इसके क्रैक्स देख सकते हैं। जब एक अच्छा केक होता है ना तो इस तरह से क्रैक्स ज़रूर आते हैं ऊपर। तो अब हम इसे चेक करेंगे कि ये कुक हो गया कि नहीं। अब मैं इसमें देखिए यहाँ सीचे डाल के देखती हूँ। ये देखिए, ये बिल्कुल इसमें कुछ भी नहीं चिपका है, मतलब हमारा केक बेक होके तैयार है। हमने टाइम सेट किया था 50, पर ये हमारा 45 मिनट्स में केक बन के तैयार हो चुका है। आप हमेशा जितना टाइम केक बेक होने में लगता है उससे 5 मिनट्स एक्स्ट्रा ज़रूर सेट करेंगे, ठीक है। तो अब ये देखिए हमारा केक बिल्कुल ठंडा हो गया था, मैंने इसे आधा घंटे के लिए छोड़ दिया था। अब मैं आपको इसे निकाल के दिखाती हूँ कि आखिर हमारा केक बन के तैयार कैसे हुआ है। तो मैं सबसे पहले चक्कू से इस तरह से इसकी साइड्स को इस तरह से घुमा देती हूँ, जिससे ये अच्छी तरह से निकल आता है बाहर। तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ, एक थाली में पलट लेती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ कि ये हमारा केक कैसे बन के तैयार हुआ है। अब मैं इसे हाथ से थोड़ा इस तरह से टैप करूँगी तो वो अच्छी तरह से निकल आएगा। मैंने इसमें कोई बटर पेपर नहीं लगाया है, बस मैंने इसे ऑयल लगा के मैदे से डस्ट किया था बस। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छे से केक निकला है और उसका कलर इतना प्यारा आया है ना कि इसे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप इसे काटिए और इन्जॉय करिए। तो आप इसे देख सकते हैं कितना अच्छी तरह से मेरा केक फूला है, बिल्कुल सुपर सॉफ्ट केक बना है ये। और इसकी आप चौड़ाई देख सकते हैं कि कितना फूला है और कितना फ्लफ़ी बना है। तो आप भी अपने microwave में इस तरह का केक बना सकते हैं। सेम रेसिपी फॉलो करिए, आपका केक भी इसी तरह से सॉफ्ट, स्पंज और अच्छी तरह से फूला हुआ बनेगा। पीछे से भी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी जाली आई है और उसका कलर कितना अच्छा आया है। तो ये केक बहुत टेस्टी है, इस प्रकार के केक आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और चलती हूँ अब मैं, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय फ्रेंड्स, केक को एंजॉय करिए, बाय।